नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। हम ज्योग्राफी जो की जो है थॉट है, यानी कि भौगोलिक जो विचारधाराएँ हैं, उनकी इस सीरीज़ को लेकर चल रहे हैं। हमने काफ़ी यानी बहुत कुछ ज्योग्राफर को पढ़ लिया था। आज बात करते हैं ग्रिफिथ टेलर की। उससे पहले आपसे निवेदन, इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अगर आपको कंटेंट अच्छा लगता है तो आपका प्यार दीजिएगा इस चैनल को भी और इस वीडियो को भी। चलिए शुरू करते हैं। आज बात करते हैं थॉमस ग्रिफिथ टेलर की। थॉमस ग्रिफिथ टेलर, इनका टाइम पीरियड आप नोट करें 1880 से 1960, 1880 से 19 जो है 60 थॉमस ग्रिफिथ टेलर का जो है टाइम पीरियड है। जन्म जो है इनका लंदन में हुआ 1880 में। पिता खनन इंजीनियर थे। 1892 में ऑस्ट्रिया, देखिएगा ऑस्ट्रेलिया 1892 में ऑस्ट्रेलिया के न्यू साउथ वेल्स राज्य में ये प्रवासित हुए, यानी कि वहाँ चले गए थे ऑस्ट्रेलिया में। जन्म उनका लंदन में हुआ, फिर ऑस्ट्रेलिया के न्यू साउथ वेल्स में ये चले गए थे। प्रारंभिक शिक्षा जो है ब्रिटेन एवं ऑस्ट्रेलिया में हुई, पहले ब्रिटेन फिर ऑस्ट्रेलिया में हुई। स्नातक की उपाधि की सिडनी विश्वविद्यालय से प्राप्त की। सिडनी विश्वविद्यालय से इन्होंने जो है स्नातक की। सर्वप्रथम नियुक्ति इनकी खनिज विभाग में हुई। कहाँ हुई? खनिज विभाग में भू आकृतिक भू आकृति वैज्ञानिक के पद पर हुई। बात करें उच्च अध्ययन हेतु ये कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में इन्होंने प्रवेश लिया था। आगे की पढ़ाई के लिए कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में इन्होंने प्रवेश लिया। यहीं पर 1910 में इनकी नियुक्ति जो है स्कॉट अभियान दल में वरिष्ठ भूवैज्ञानिक की भांति हुई। स्कॉट अभियान चला, भूवैज्ञानिक की भांति इनकी जो वरिष्ठ भूवैज्ञानिक की भांति इनका इसमें नियुक्ति हुई 1910 में। फिर बात करते हैं आपके शोध प्रबंध का विषय जो था, इनके जो रिसर्च का जो टाइटल था या सब्जेक्ट जो था वो था अंटार्कटिका की भूवैज्ञानिक संरचना। शोध प्रबंध का विषय क्या था? अंटार्कटिका की भूवैज्ञानिक संरचना। इस पर 1916 में आपको डॉक्टरेट की उपाधि मिली। कौन सी इनकी जो विषय था इस, इस पर मिली डॉक्टरेट की उपाधि इनको मिली ग्रिफिथ टेलर को, वो मिली 1916 में अंटार्कटिका की भूवैज्ञानिक संरचना। ऑस्ट्रेलिया के बसाव पर जल एवं जलवायु के विशेष प्रभाव को आपने आने वाले वर्षों में शोधपूर्ण अध्ययन का विषय बनाया था इन्होंने। ऑस्ट्रेलिया के जो बसाव, वहाँ की जो बसाव की स्थिति है कि किस प्रकार से वहाँ बसाव है, वहाँ के जल और जलवायु का जो विशेष प्रभाव ऑस्ट्रेलिया पर है और बसाव पर है, इन्होंने कई वर्षों में, आने वाले वर्षों में भी इस कार्य को और भी ज़्यादा जो है शोधपूर्ण का विषय बना दिया ग्रिफिथ टेलर ने। 1928 से 1935 के मध्य शिकागो विश्वविद्यालय में ए ए जी यानी कि अमेरिकी भूगोलवेत्ता संघ, ये संघ था, का स्थायी सदस्य ये चुने गए थे। ठीक है, कौन? ग्रिफिथ टेलर। आपका ऑस्ट्रेलिया के प्रति प्रेम, इनकी रचना है, क्या ये देखिएगा, इनको कहा जाता है आपका जो ऑस्ट्रेलिया के प्रति, यानी कि ऑस्ट्रेलिया के प्रति इन्होंने जो शोध किए वहाँ की जलवायु पर, वहाँ के बसाव पर, तो इन्हें जो है ये कहा जाता है कि इनका जो प्रेम है वो ऑस्ट्रेलिया के प्रति सन ऑफ सॉइल, एक मिट्टी या धरती पुत्र की तरह इनका जो प्रेम रहा।
आप ग्रिफिथ टेलर की भौगोलिक रचनाएं आप देखें, ऑस्ट्रेलिया भौतिक एवं आर्थिक इनकी रचना है। ऑस्ट्रेलिया का परिवेश एवं उसका ब्रिटिश आवास पर प्रभाव, ये भी रचना है ग्रिफिथ टेलर की। अब बात करें आगे रचना है कनाडा का परिवेश एवं उसका ब्रिटिश एवं फ्रांसीसी आवास पर प्रभाव, बीसवीं शताब्दी में भूगोल, चार खंडों वाला सांस्कृतिक भूगोल, प्रजाति भूगोल, नगरीय भूगोल, परिवेश प्रजाति एवं प्रवास, अंटार्कटिका की भूवैज्ञानिक संरचना जैसे कि अभी हमने देखा। यात्री टेलर, ये इनकी आत्मकथा है। यात्री टेलर आ सकता है, यात्री टेलर यहाँ यहाँ मोस्ट यही बनता है, जहाँ ऑस्ट्रेलिया का नाम आ जाए ग्रिफिथ टेलर तो है ही है, याद रखना। और यात्री टेलर आत्मकथा इनकी है ग्रिफिथ टेलर की। टेलर नवनिश्चयवाद विचारधारा का समर्थक था। नवनिश्चयवाद विचारधारा क्या है आपको पता ही है, ठीक है। नवनिश्चयवाद नहीं है तो हम इस पर भी एक वीडियो बनाएंगे अलग से। नवनिश्चयवाद विचारधारा का समर्थक ये थे और इन्होंने जो है अपने नवनिश्चयवाद को रुको और जाओ निश्चयवाद, ये कोटेशन आप याद रखिएगा। नवनिश्चयवाद का जो है प्रबल समर्थक है ग्रिफिथ टेलर। इन्होंने जो अपना ये सिद्धांत था ना, उस सिद्धांत को क्या कहा था, क्या कहा इन्होंने, रुको और जाओ, स्टॉप एंड गो डिटरमाइनिज्म, रुको और जाओ का सिद्धांत, ठीक है। और इसी सिद्धांत के अंतर्गत ये क्या कहते हैं कि मनुष्य प्रकृति के विपरीत काम करके ज़िंदा नहीं रह सकता। इन्होंने कहा कि जो मनुष्य है वो अगर प्रकृति के विरुद्ध कोई कार्य करता है तो वो ज़िंदा नहीं रह सकता। इन्होंने प्रकृति को प्रबल बताया नवनिश्चयवाद में, क्योंकि आप, आप उनके साथ समायोजन करके काम कर सकते हैं, लेकिन प्रकृति के साथ अगर विपरीत हुए तो आप ज़िंदा नहीं रहेंगे, ये कहते हैं ग्रिफिथ टेलर। नवनिश्चयवाद के इस परिष्कृत रूप को आजकल वैज्ञानिक निश्चयवाद, इसको आजकल क्या कहा जाता है, वैज्ञानिक निश्चयवाद। निश्चयवाद था, फिर नव नवनिश्चयवाद, उसके बाद अब हो गया वैज्ञानिक निश्चयवाद। टेलर ने मनुष्य को प्रकृति का दास नहीं माना, प्रकृति का दास नहीं माना। निश्चयवाद में क्या उससे थोड़ा अलग चले, इन्होंने इसमें इनोवेशन किया और कहा कि प्रकृति का दास मनुष्य नहीं है, बल्कि उसके साथ उचित समन्वय और अनुकूलन करने पर जोर दिया कि प्रकृति का दास नहीं है, लेकिन प्रकृति के साथ आपको समन्वय करना पड़ेगा, अनुकूलन करना पड़ेगा। चलिए, ये बात हमने थॉमस ग्रिफिथ टेलर की बात कर ली, हमने संक्षेप में बात की अच्छे से जो मोस्टली क्वेश्चन इनसे बन सकते हैं वो। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर इस साथ इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और हाँ, दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।